हम क्रिश्न सुदामा की तुम्हे भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिश्न सुदामा की उत्तम बतलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी, सीखे दुनिया सारी विद्या ग्रहन करने को दोनों आये गुरुकुल में, लेकिन गुरुकुल दूर बड़ा पड़ता था जंगल में उठे सवेरे जल्दी दोनों करके सौच असनान, जो भी गुरुजन उन्हें पढ़ाएं पढ़ें लगा कर ध्यान गुरु माता के हाथ का खाना वो तो खाते थे, बोजन के लिए बीन लकडिया रोज वो लाते थे उस दिन भी गुरु माता ने कृष्णा जी को है बुलवाया, लाओ बीन लकडिया ये दोनों को हुक्म सुनाया कर प्रैनामो गुरु माता कोशी से जुकाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं यारी कृष्ण सुदामा की उत्तम बतलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी, सीखे दुनिया सारी तैसी होती आरी, सीखे दुनिया सारी बुला सुदामा को गुरु माता लगी हैं फिर कहने भूख लगी तो खाले ना ले जाओ भुने चाने एक पोटली में वो चने हैं सुदामा ले आए दिया है कुछ माता ने कृष्णा देख नहीं पाए चुनते लकरिया जंगल में वो डोले इधर उधै लगी है चलने आधी तभी और बादले आएगे चमके बिजली अंबर से और लगा बरसने पानी थोड़ी दिर विसराम करे ये दोनोंने है ठानी एक पेड के नीचे फिर दोनों आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिष्ने सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारे कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारे भीग गए थे दोनों जब वो लगे पेड तले आने मारे सरदी के दोनों के दात लगे किटकिटाने एक पेड की डाल पे जाके गए सुदामा बैट बैठे क्रिष्ना नीचे वो लगा तने से पीट छिपकर क्रिष्ना जी से सुदामा लगे भुने चन खाने लेकिन क्रिष्ना जी को भी है लगी है भूख सताने बोले सुदामा से क्रिष्ना ये क्या तुम खाते हो कहे सुदामा क्यों मुझे पे इलजाम लगाते हो मारे ठंड के यूं हम तो दात बजाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिष्न सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी सीखे दुनिया सारी छुपके सुदामाने है फिर तो चने सभी खाएं रुकी जो बारिस लेकि लकडियां लोट के वो आएं लोट गए अपने अपने घर करके शिक्छा पूरी रहते थे कभी साथ साथ अब बढ़ गई थी दूरी बने द्वार काधी से क्रिष्न तो अपना राज चलाएं संग सुसीला के भी सुदामा लिये है व्याह रचाएं समय का पहिया अपनी गती से गया है फिर चलता था मंजूर नियत को फिर उनका समय पल्टा निर्धन हुए सुदामा क्रिष्न राजा बन जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिश्न सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती यारी सीखे दुनियां सारी इतने निर्धन हुए सुदामा खाने को नहीं अन लेकिन श्री कृष्ण भगती में वो लगा रहे थे मन रूखा सुखा जो भी मिलता वो ही खाते थे साथ सुसीला के वो अपना समय बिताते थे कहने लगी सुसीला हमने कौन से पाप कमाए कौन जन्म के कर्म ही स्वामी अपने आगे आए कहने लगे सुदामा मैंने किया दगा मितल से गुरु माता ने दिये चने वो खाए थे चिप करके फिर तो सुसीला को किस्सा वो सभी बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिश्न सुदामा की उत्तम बतलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं कैसी होती यारी, सीखे दुनिया सारी कहने लगी सुसीला जो वो यारी तुम्हारे है, खुल सकते फिर पल में स्वामी भाग हमारे है जाके तुम क्रिश्ना जी को अपना हाल बताओ, दे देंगे वो थोड़ा सा धन आप मांग कर लाओ कहने लगे सुदामा ये तो मुझसे होगा ना, सिख्छाली है मांगने से तो अच्छा है मरना कहे सुसीला बुरे वक्त में काम जो आते हैं, असली मित्र तो मेरे स्वामी वो कहलाते हैं फिर तो बात सुसीला की वो मान ही जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं यारी कृष्ण सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती यारी सीखे दुनिया सारी कैसी होती यारी सीखे दुनिया सारी कहने लगे सुदामा कैसे खाली मैं जाऊंगा थोड़े चावल बचे हैं घर में वो मैं ले जाऊंगा बाध पोटली फिर तो सुसीला चावल ले आई सीख्र लोट कर आऊं कहकर लेने लगे विदाई चल दिये नंगे पाऊं पहन कर वस्त्र फटे पुराने क्या पहचानेंगे क्रिश्ना जी डर भी लगा सताने राह कटीली पैर भी उनके हो गए लहू लुहान जैसे तैसे द्वार का में वो पहुच गए हैं देख द्वार का बड़े अचमभित वो हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिश्न सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी सीखे दुनिया सारी आकि सुदामा द्वार पाल को परचय लगे बताने सुनकर द्वार पाल भी उनका लगे मजाक उडाने करके बिन्ती द्वार पाल को फिर तो समझाया जाके कहना क्रिश्ना जी से यार सुदामा आया फिर तो एक दर्बान ने उसकी बात भी है मानी क्रिश्ना जी के पास में जाकर बतला दी है कहानी द्वार पाल के मुख से जैसे सुना सुदामा ना दोडे दोडे आये हैं प्रभु उठकर नंगे पाँ देख कि दसा सुदामा की उन्हें गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिष्ण सुधामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती यारी सीखे दुनिया सारी कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारी बूल गए क्या मुझे सुदामा आये कई दिन बार अपने यार क्रिष्णा की तुमको क्या आई नाया फिर तो संग सुदामा को वो ले गए महल के भीतर नीचे बैठे क्रिष्णा जी और यार सिखासन पर देखिके हालत अपने यार की क्रिष्ण बहुत रोए अश्रू जल से क्रिष्णा जी ने उनके पैर धोए फटे पुराने वस्त्र बदल कर नए है पहनाए लगे पूछने क्रिष्णा जी क्या मेरे लिए लाए बधी पोटली चावल की फिर वो तो छिपाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिष्ण सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारी कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारी बोले क्रिष्णा जी के सुदामा ये क्या छिपाते हो लाए पोटली मेरे लिए फिर क्यूं सरमाते हो फिर तो पोटली क्रिष्णा जी ने ले ली अपने हार तीन ही मुठी थे चावल वो दो मुठी गए फाग देख रुकमणी क्रिष्णा जी को मन में है घबराई तीन लोक इन जो दे दोगे हम कह रहे कनाई तीसर मुठी चावल को जब क्रिष्णा रहे है फाग जट से पकड लिया रुकमन ने क्रिष्णा जी कहा देख रुकमने की वो और फिर वो मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी क्रिष्ण सुधा मा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी सीखे दुनिया सारी कुछ दिन रुके सुदामा फिर तो होने लगी विदाई सोचे किस मुह से मागू मैं लाज बड़ी ही आई धूमधाम से कृष्णा जी ने उनको विदा किया आये थे जो आसा लेकर धन कुछ नहीं दिया मन में सोच रहे है सुदामा कृष्णा है कैसा याई सोचत सोचत मन में वो नगरी से आ गए बाहर आये नगर में नहीं दिखी उनको अपनी कुटिया उस कुटिया की जगह हम किसने महल है बना दिया गया क्यों मिलने यार इस चिन्ता में पढ़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी कृष्णे सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती यारी सीखे दुनिया सारी कुटिया की जगह उनको तो दिया सुन्दर महल दिखाई पतनी सुसीला की आवाज है उनको पड़ी सुनाई देखा तो अपनी आखों पर आया नहीं यकी महरामी के जैसे सुसीला बैठी बनी ठनी फिर तो सारा भेद सुदामा पल में जान गए कर दिया है उपकार यार ने बिन पूछे या कहे बुरे वक्त में काम जो आए वो है सच्चा यार सदा अमर है यारी इनकी जब तक है संसा आज तलक भी किस से सुने सुनाए जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी कृष्ण सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरी सीखे दुनिया सारी कैसी होती आरी सीखे दुनिया सारी कृष्ण सुदामा की जो भगतों हमने कही कथा जनम जनम का पुन्य है इसके सुनने से मिलता हंस राज रिलहन तो बस यही चाहते हैं सब कामों को छोड कथा मुझसे लिखवाते हैं उनकी भावनाओं का भी तो रखना पड़ता ख्याल फौजी सुरेस लिखता है गाता है डी असपा माता सार दे का आशीस है मेरे सर पे जब तक चलती रहेगी कलम यह मेरी लिखता रहूंगा तब तक वेरी नाइस के कमेंट होसला बढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं यारी कृष्ण सुदामा की उत्तम बतलाते हैं हम कथा सुनाते हैं कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारे कैसी होती आरे सीखे दुनिया सारे